हेलो एटीपीएंस, आज के इस छोटे से समय में हम लोग ऑर्गेनिक का पहला sequential reaction डिस्कस करने वाले हैं, तो एक बार ध्यान से बोर्ड पे देखिएगा। जैसे कि आपके सामने एल्कीन ड्रॉ की गई है, एल्कीन के अंदर फर्स्ट स्टेप में ऐड किया हुआ है B two S six followed by H two O two. आप सभी जानते हैं कि कभी भी एल्कीन के ऊपर अगर B two S six given हो तो वो पर्टिकुलर रिएक्शन होती है आपकी हाइड्रोबोरेशन वाली। और नेक्स्ट स्टेप में बेसिकली एच टू ओ टू का यूज किया हुआ है, इसका मतलब वो ऑक्सीडेशन है। इसका मतलब सिंपल जो नेम रिएक्शन है that is hydroboration and oxidation. इसमें आपको वाटर का एडिशन कराना होता है अकॉर्डिंग टू एंटी मार्कोनिकोव्स रूल। और एक बात इसमें ध्यान रखने वाली क्या है कि इसके अंदर नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है। अगर इसकी जगह पे लिखा होता है H G O C two और N A B H four, मतलब वो ऑक्सीमर्क्यूरेशन हो जाता और ऑक्सीमर्क्यूरेशन के अंदर वाटर का एडिशन करा जाता अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकोव्स रूल। तो दोनों बातें आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा अगर मैं सेकंड स्टेप की बात करूं तो गिवन यहाँ पे डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर और हीट। हीट देने का मतलब यहाँ पे एलिमिनेशन रिएक्शन की बात हो रही है और डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर का मतलब आपको यहाँ पे H plus दिया हुआ है। H plus का काम सिंपल क्या होगा, अल्कोहल को प्रोटोनेट करने का होगा और जैसे ही अल्कोहल प्रोटोनेट होगा वो कन्वर्ट होगा कार्बोकैटायन में, और कार्बोकैटायन जैसे बनेगा आपको ध्यान रखना कि वो क्लासिकल है, वो रीअरेंज कर सकता है। अगर वो कार्बोकैटायन रीअरेंजमेंट के लिए जा सकता है तो जो फाइनल कार्बोकैटायन बनेगा जो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा वो इस रिएक्शन का फाइनल इंटरमीडिएट होगा। और नेक्स्ट स्टेप में सिंपली आपको बीटा कार्बन से हाइड्रोजन को हटा के एल्कीन का फॉर्मेशन करना है। तो I hope कि आपको सवाल समझ में आया होगा और नीचे कमेंट सेक्शन में सवाल का उत्तर देना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट sequential reaction के साथ, तब तक ऑल the very best.